Hey army, welcome back to my channel. स्वागतम और चन्मालेयो, आपका स्वागत है मेरी नई वीडियो में। तो मुझे पता है कि आज की इस वीडियो में आपने बहुत ही उम्मीदों के साथ इस पर क्लिक करा होगा, मैं जानती हूँ, क्योंकि आज के इस वीडियो में एक बहुत ही सीरियस टॉपिक को कवर करने वाली हूँ, जिसकी वजह से हम सभी बिगिनर्स दुविधा में हैं, परेशानी में हैं, असमंजस में हैं, टेंशन में हैं और हमें समझ नहीं आता कि हम क्या करें, जिसकी वजह से हमारे आर्ट वर्क जो है ख़राब हो जाता है कभी-कभी और जिसकी वजह से हम कभी डिमोटिवेट भी हो जाते हैं। तो इसीलिए मैं आपकी इस परेशानी को दूर करने के लिए एक ये वीडियो लाई हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगी five techniques to make outline. पर वैसे तो ये सिर्फ फोर हैं, क्योंकि जो फिफ्थ वाली है वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है। इसको सिर्फ जो प्रोफेशनल आर्टिस्ट हैं वो ही यूज़ करते हैं, या फिर वैसे तो जो प्रोफेशनल आर्टिस्ट हैं वो फ्री हैंड बनाते हैं या फिर दिस इसको यूज़ करते हैं। पर मैं आपको पांचों बताऊंगी, तो इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप करे देखना। तो पहली टेक्निक है, रुको ज़रा सब्र करो, बताते हैं। तो पहली है प्रिंट। मैं ये नहीं कह रही कि आप अपने आर्ट वर्क को प्रिंट कर लो, नहीं, बिल्कुल नहीं, हम ऐसे नहीं हैं, हम अपने आर्ट वर्क को प्रिंट नहीं करते हैं बिल्कुल भी, हम खुद से बनाते हैं क्योंकि हम टैलेंटेड हैं, armies are talented you know. तो इसमें आपको करना ही ये है कि आपकी जो रेफरेंस है आप उसको प्रिंट करा लो और जो आपका आर्ट वर्क है उसको साइड बाय साइड रखो, फिर उसको मेजर करो कि आपका आई लेवल और नोज़ लेवल फिर लिप लेवल कहाँ पर है। इसमें आप कंपास यूज़ कर सकते हो और डिवाइडर यूज़ कर सकते हो और स्केल यूज़ कर सकते हो। अगर आप स्केल यूज़ करते हो तो बिल्कुल साइड बाय साइड रखना अपने रेफरेंस को भी और अपने आर्ट वर्क को भी। और जब आप कंपास यूज़ करते हो तो अपने आई को, नोज़ को, लिप्स को या हर एक चीज़, हर एक फीचर फीचर है आप उसको मेजर करो। जैसे कि मैं आपको बताती हूँ, अब जैसे आप स्क्रीन पर ये पिक देख रहे हो तो इसमें आप अपने कंपास को लो और उसको उतना ही ओपन कर लो जितने आपके आए हैं। फिर उसके बाद अपने जो जहाँ पर आप ड्राइंग बना रहे हो उसको उतना ही मेजर कर लो, कुछ इस तरीके से। फिर उसके बाद आप देखो कि आपकी आई कॉर्नर से और दूसरे आई कॉर्नर तक कितना डिस्टेंस है, फिर आप उसको मेजर करो जितना आपके रेफरेंस में है उसको उतना खोलो, फिर उसको यहाँ से लेकर मेजर कर दो। मैं इस पर अच्छे से एक वीडियो बना दूँगी तो आप कंफ्यूज मत होना, मैं एक दो वीडियो के बाद वो ला दूँगी वो वीडियो। फिर उसके बाद जो आपकी नेक्स्ट आई हैं उसको भी आप कॉर्नर से मेजर करो अपने रेफरेंस में, फिर उसके बाद उसको उतना ही खोलकर मार्क कर दो तो ये आपकी आई आ जाएगी। फिर आप उसको ड्रॉ कर सकते हो बाद में जितने आपकी आई हैं। और इसमें आप एक और चीज़ कर सकते हो, जो आपकी रेफरेंस है, जब आपने प्रिंट करा होगा उसमें आप अपनी आइज़ की विड्थ और ब्रेथ सब, विड्थ और ब्रेथ तो एक ही होता है, लेंथ और ब्रेथ आप देख सकते हो। अगर वो इतनी है तो इतनी ही खोल कर आप मार्क कर दो, फिर उसके बाद आप उसको ड्रॉ कर दो। ओके, तो नेक्स्ट है, ये सच में मुझे पसंद नहीं है पर मैंने देखा कि आप यूज़ करते हो, जो कि है ग्रिड। ग्रिड मेथड मुझे बिल्कुल नहीं पसंद, बिल्कुल नहीं पसंद। और वो क्यों नहीं पसंद बताती हूँ, क्योंकि जब हम अपने पेज पे वो लाइंस ड्रॉ करते हैं और ऐसी वर्टिकल हॉरिजॉन्टल, तो उससे हमारा पेज जो है वेस्ट हो जाता है। हम अपना आर्ट वर्क तो एक्यूरेट बना देते हैं, पर जब हम उन ग्रिड लाइंस को मिटाते हैं तो वो पेज बिल्कुल बेकार हो जाता है, वो काफ़ी रफ़ हो जाता है, जिससे कि जब हम ब्लेंडिंग करते हैं वो बिल्कुल भी स्मूथ नहीं होती और पेज जो है बिल्कुल रफ़ हो जाता है, जो कि मुझे बिल्कुल नहीं पसंद है। तो मैं भी आपको रेकमेंड करूँगी कि आप बिल्कुल भी ग्रिड मेथड यूज़ नहीं करो, क्योंकि जब ग्रिड मेथड अब हमने ऐसे बनाया, ग्रिड बना दिया, ठीक है, फिर जब हमने अपना आ, जो हमारी ड्राइंग है हमने वो बना दी, ठीक है, फिर उसके बाद जब हम इन लाइंस को मिटाते हैं वो हमारे पेज को बिल्कुल बेकार कर देता है। और सच में पर्सनली वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं और मैंने आज तक कभी भी उसको यूज़ नहीं करा है। तो आप, आपकी मर्ज़ी है कि आप ग्रिड मेथड यूज़ करना चाहते हो या नहीं, that's your wish. पर मैंने बता दिया है कि वो बिल्कुल अच्छा नहीं होता और ग्रिड मेथड आप यूज़ करके बिल्कुल भी आर्टिस्ट नहीं बन सकते हो, क्योंकि ग्रिड मेथड हमेशा आपका काम नहीं चला सकता है। इसलिए आपको ग्रिड मेथड को छोड़ना पड़ेगा। अगर आप यूज़ करते हो तो उसे अभी से ही छोड़ दो, बिल्कुल छोड़ दो, क्योंकि वो आपको आर्टिस्ट नहीं बना सकता। वो अगर आप डिस्टर्बिंग पीपल, वो अगर आप प्रैक्टिस करते हो तो कभी-कभी आप उसको यूज़ कर लो, अगर आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी चाहिए या फिर ड्राइंग के किसी पार्ट में आपको एक्यूरेसी चाहिए तो आप तब यूज़ कर सकते हो, वरना उसको बिल्कुल अवॉइड करो, बिल्कुल अवॉइड करो। तो नेक्स्ट आता है हमारा मेजरमेंट। तो मेजरमेंट में भी वही चीज़ है जो कि मैंने प्रिंटिंग में आपको बताई, पर इसमें आपको प्रिंट नहीं करना पड़ेगा, इसमें आप फ़ोन को ही यूज़ कर सकते हो। फ़ोन को आप उतना ज़ूम कर लो जितना आपका फ़ोन ज़ूम कर सकता है, या फिर जो आपको अपने आर्ट वर्क जितनी बनानी है उतना ज़ूम कर लो। फिर उसके बाद इसमें भी आपको मेजर करना है स्केल से, तो नहीं हो पाएगा इसमें, पर आप कर सकते हो अगर आपको जुगाड़ लगाना है तो। पर इसमें आप कंपास यूज़ करो या डिवाइडर यूज़ कर लो। तो उसमें भी ओपन करो, जितना आपको फ़ोन जितना आपने ज़ूम करा है उतना उसको ओपन करो। फिर उसके बाद कंपास को ओपन करो, फिर अपने आर्ट वर्क में उसको मेजर ऐसे you got it. Same चीज़ है जितनी जैसी प्रिंटिंग में थी वैसे ही इसमें भी है मेजरमेंट में। पर इसमें एक परेशानी है क्योंकि जो हमारा फ़ोन है वो कभी भी हमारे गलती से हमारे हाथों से ज़ूम आउट हो सकता है, इसलिए तो वो मुझे सही नहीं लगता। अगर हमने उसको ज़ूम करा और फिर बाद में वो हमसे गलती से ज़ूम आउट हो गया तो फिर आप जानते हो फिर दोबारा वो उतना ही ज़ूम नहीं हो पाएगा, उतनी एक्यूरेसी नहीं आ पाएगी। तो या तो आप उसको सिंपल ट्रिक तो इसके लिए नहीं है क्योंकि मेरे पास ट्रिक्स बहुत हैं आर्ट्स की, मेरे पास नॉलेज है पर स्किल्स नहीं। <laughs> तो फिर आता है फ्री हैंड। फ्री हैंड मैं इसके लिए क्या ही बोलूँ, फ्री हैंड मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आर्टिस्ट जो है फ्री हैंड यूज़ करते हैं क्योंकि फ्री हैंड अगर हम यूज़ करते हैं तो हम अच्छे आर्टिस्ट बन सकते हैं। फ्री हैंड कुछ नहीं है, उसमें आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, बस अपने रेफरेंस को देखो, ड्रॉ कर दो, देखो ड्रॉ करो, देखो ड्रॉ करो, बस यही है। इसमें काम करती है एक चीज़ जो कि है ऑब्जर्वेशन। हम्म तो पहले आपको अपनी रेफरेंस को देर तक घूरना पड़ेगा कि उसमें कैसे कैसे आपके फीचर्स हैं, फिर उसके बाद आप अपने आर्ट वर्क में उसको ड्रॉ करो। अगर आपकी लिप कुछ इस तरीके से हैं वियर्ड से, तो आप उसको पहले अच्छे से घूरो, आई I mean mean उसको देखो, ऑब्ज़र्व करो, फिर उसके बाद आप उसको अपने आ, अपने ड्राइंग में बना लो। मैं बिल्कुल समझाने में बिल्कुल अच्छी नहीं हूँ तो एडजस्ट कर लेना। हम्म तो फ्री हैंड अगर आप यूज़ करते हो तो कीप it up, आप फ्री हैंड ही बनाओ क्योंकि फ्री हैंड से ही आप आर्टिस्ट बनोगे और सभी फ्री हैंड ही बनाते हैं क्योंकि यही तो खासियत है आर्ट की कि हम इतने अपनी स्किल्स दिखाते हैं उसमें। बस अपने रेफरेंस को देखो और बना दो, पर ऑब्ज़र्व आपको अच्छे से करना पड़ेगा। ऑब्जर्वेशन आपकी प्रैक्टिस के हिसाब से हो सकती है। आप अपने रेफरेंस को लो और उसे अच्छे से देखो कि आपके फ़ीचर्स कैसे कैसे हैं, फिर उसका आप रफ़ स्केच बनाओ। इसी तरीके से आपकी ऑब्जर्वेशन की प्रैक्टिस हो सकती है। फोकस प्रैक्टिस आप करो तभी आपकी ऑब्जर्वेशन अच्छी होगी। और फिर उसके बाद आता है एक मिनट, ये तो सिक्स हो गई ना, ये फोर हो गई। मेरे पास एक्चुअली सिक्स है। I am sorry, मेरे से गलती हो गई। I am sorry, I am sorry, I am sorry, I am sorry my sister. तो फिफ्थ आता है लूमिस मेथड। तो यही है वो चीज़ जो कि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। Yes, this is so complicated. इसे कोई कोई ही यूज़ करता है। इसमें है क्या, मैं आपको अच्छे से समझाती हूँ, तो ध्यान से सुनना। तो इसमें पहले तो आपका जो हेड है, आप उसमें एक सर्कल बनाओ, फिर उसमें आप एक ऐसे लाइन खींचो और इसमें आप मेजर करो कि आपकी आई कहाँ आती है, नोज़ कहाँ आती है। नोज़ एक्चुअली यहीं आएगी जहाँ आपका सर्कल है। फिर उसके बाद उसमें आप अपने लिप मेजर करो, चिन मेजर करो और लाइक दिस ऐसे कुछ बनाओ। ईयर आप देख लो आपके कहाँ आते हैं, फिर आपकी हेडलाइन। और इसी में एक और चीज़ भी है कि पहले आप स्ट्रेट लाइन करो, फिर उसके बाद उसको हाफ में डिवाइड कर दो, फिर उसको एक और हाफ में, उसमें भी हाफ में, फिर ये हाफ में। तो ये आपका बन गया एक फेस का एक स्ट्रक्चर बन गया। यहाँ आपकी हेयर लाइन आ जाती है, यहाँ आई लाइंस आ जाती हैं, यहाँ नोज़ और यहाँ लिप्स। तो ये एक लूमिस मेथड है जो हमारा यूज़ होता है। ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, इससे भी हमारा पेपर जो है ग्रिड मेथड की तरह ख़राब हो सकता है, पर ज़्यादा नहीं, जितना ग्रिड ग्रिड से होता है उतना इससे नहीं होता। पर फिर भी मैं यही कहूँगी कि आप इसको अवॉइड कर दो, ये बिल्कुल बेकार है। मतलब बेकार नहीं, मतलब सही है, फिर भी हमसे नहीं हो पाएगा। जो बिगिनर्स हैं इस पे फोकस मत करना लूमिस मेथड पे, पर आप बेसिक शेप प्रैक्टिस पे अपना फोकस कर सकते हो, जो आपकी फेस की स्ट्रक्चर होता है कुछ इस तरीके से। तो इस पे आप फोकस कर सकते हो कि आपके जो फेस का like this, that's so weird. <laughs> तो आप इस पे फोकस करना, लूमिस मेथड पे नहीं, फेस की जो स्ट्रक्चर्स होते हैं, फीचर्स होते हैं, अलग-अलग एंगल्स, शेप्स, इन पे आप फोकस करना। ये भी जब मैं आपको मेजरमेंट वाला सिखाऊंगी तो साथ ही साथ आपको ये वाला भी बता दूंगी, तो आप उस वीडियो को ध्यान से देखना और मैं ये, वो वीडियो को इस वीडियो के बाद ही ला दूँगी, तो ठीक है, डोंट आप टेंशन नहीं लें, ठीक है। तो अब आती है हमारी फिफ्थ ट्रिक।
तो अगर आप बिल्कुल परेशान हो चुके हो, हताश हो चुके हो, दुखी हो चुके हो, अगर आपने दुनिया के सारे नुस्खे अपना लिए हैं, अगर आपने दुनिया के जितने भी मंत्र हैं सारे पढ़ लिए हैं, अगर आपने सारे पूजा पाठ करा लिए हैं, उसके बाद भी आपसे ड्राइंग नहीं बनती है, आपसे आउटलाइन नहीं बनती है, तो आप इस ट्रिक को यूज़ करें और इससे आप सिर्फ पाँच मिनट के अंदर अपने आउटलाइन बना सकते हैं और जो कि बिल्कुल हंड्रेड परसेंट रियल होगी, रियल फ्रूट जूस से भी ज़्यादा रियल होगी। इसलिए आप इसको यूज़ करते हैं तो मैं तो यही कहती हूँ कि आप जैसी ड्राइंग है, जैसी आपकी रेफरेंस है, बिल्कुल same to same as it is बना सकते हैं। और इस चीज़ का नाम है ट्रेसिंग। तो इसमें आपको कुछ नहीं करना, अपना फ़ोन लो, उसकी ब्राइटनेस बढ़ाओ, फिर उसको अपने पेज के नीचे रखो, फिर उसके बाद जो आपको दिख रहा है उसको ट्रेस कर लो। और यही है सबसे अनोखी ट्रिक, अनोखी मेथड जिसको आप यूज़ करके बिल्कुल एक्यूरेट बना सकते हो। पर इसके लिए मैं एक चीज़ यूज़ करना चाहूँगी, चाहे आपने कितनी भी एक्साइटमेंट आपकी बढ़ गई हो कि अब से तो मैं इसको यूज़ करूँगी या यूज़ करूँगा ड्राइंग बनाने के लिए, तो मैं आपके उस एक्साइटमेंट को एक सेकंड के अंदर तोड़ देती हूँ। तो वो लाइन है ये, tracing is cheating for artist. अगर आप ट्रेसिंग जैसी चीज़ को यूज़ करते हैं तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक है आपकी सेहत के लिए। इसको यूज़ ना करें क्योंकि इसको यूज़ करके आप आर्टिस्ट बिल्कुल नहीं बन सकते, आप अपने लक्ष्य पे बिल्कुल भी कामयाब नहीं हो सकते हैं। तो ट्रेसिंग को छोड़ दीजिए। आपको दो चीज़ें छोड़नी है, एक तो ग्रिड और एक ट्रेसिंग, तो प्लीज़ इसे छोड़ दें। और जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें जो आपको समझाऊंगी आप उन टेक्निक्स को यूज़ कीजिएगा। तो ये बस एक इंट्रोडक्शन था और इसके बाद जो वीडियो आएंगे तो मैं उसमें आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से डीप मैं आपको समझाऊंगी कि आप आउटलाइंस बिल्कुल अच्छी से कैसे बना सकते हैं। और या तो जो मैंने आपको बताया वो था printing, grid, measurement, Loomis method और ट्रेसिंग। तो आप इनको यूज़ कर सकते हैं अगर आपको अभी ही समझ आ गया है तो ठीक है, पर मेजरमेंट और जो फ्री हैंड है ये मैं आपको अलग से समझाऊंगी। और एक और जो मैंने आपको बताया फेस की जो प्रैक्टिस है आप उसको अच्छे से करो और आप ध्यान से सुनना। अगर आपको फेस की प्रैक्टिस है तो आप कोई भी फेस अच्छे से एक्यूरेटली ड्रॉ कर सकते हो। अगर आपको फेस की फीचर्स की बिल्कुल भी अच्छे से नॉलेज नहीं है, आपको प्रैक्टिस नहीं है, तो आप बिल्कुल भी एक्यूरेट ड्रॉ नहीं कर सकते हो। या that's a deep line.
बट डोंट वरी, मैं आपको बता दूंगी कि आपको फेस की प्रैक्टिस कैसे करनी है और मेजरमेंट की प्रैक्टिस कैसे करनी है और फ्री हैंड की भी प्रैक्टिस आपको कैसे करनी है। So don't worry if I am here. So मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को वायरल ज़रूर करना और thank you so much for watching. Bye bye army, बुरा है।